जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्रीमद्भागवत महापुराण की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं श्रीमद्भागवत महापुराण के दसवें स्कंध के अध्याय बहत्तर की परम पावन कथा, चैप्टर 72 की परम सुंदर कथा। इस अध्याय का नाम है श्री कृष्ण जी द्वारा जरासंध की कैद में पड़े राजाओं की मुक्ति। बोल श्री राधा कृष्ण भगवान की जय, बोल श्रीमद्भागवत महापुराण की जय। श्री शुकदेव जी महाराज आगे की कथा का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं कि हे राजा परीक्षित, जरासंध की मृत्यु के पश्चात सहदेव का राज्याभिषेक हुआ है। इसके पश्चात भगवान श्री कृष्ण जी सहदेव को साथ लेकर उस स्थान पर आए हैं जहां पर हारे हुए सब राजा कैद हो रहे थे। उस समय भगवान श्री कृष्ण जी ने देखा है कि एक पर्वत की गुफा में सब राजा बंद हैं और उसके दरवाजे पर एक विशाल शिला रखी है। तब श्री कृष्ण जी की आज्ञा के अनुसार सहदेव ने उन सब को गुफा से बाहर निकलवाया है। उस समय वे सब श्री कृष्ण जी से हाथ जोड़कर विनती करते हुए कहने लगे हैं कि हे दीन दयालु, हे भगवान, आपकी कृपा दृष्टि से ही हम सब मुक्त हुए हैं। तत्पश्चात सहदेव ने उन राजाओं की हथकड़ी बेड़ी कटवाकर उनका अक्षौर कर्म करवाकर सुंदर वस्त्र आभूषण से सुसज्जित करके छत्तीस प्रकार के उत्तम भोजन सबको करवाए हैं। उस समय वे सब श्री कृष्ण जी से हाथ जोड़कर बारंबार विनय करने लगे हैं। तब श्री मुरली मनोहर ने सब राजाओं से कहा है कि हे राजाओं, जैसा दुख तुम्हें प्राप्त हुआ है वैसा ही दुख प्रत्येक अभिमानी राजा को मिलता है। जिस व्यक्ति के हृदय में मेरे चरणों की भक्ति और स्नेह होता है वही मनुष्य संसार में यश प्राप्त करके अंत में मोक्ष पद प्राप्त करता है। भगवान श्री कृष्ण जी सब राजाओं से पुनः कहने लगे हैं कि हे राजाओं, राजा युधिष्ठिर ने तुम्हारे लिए राजसूय यज्ञ का निमंत्रण भेजा है, इसलिए तुम लोग हमारे पहुंचने से पहले ही अपने घर होते हुए इंद्रप्रस्थ पहुंचकर उनके यज्ञ में भाग लो। तो आज की इस कथा का यहीं पर विश्राम होता है। इस अध्याय की कथा काफी छोटी है लेकिन महत्वपूर्ण कथा है। भगवान ने स्पष्ट बताया है कि जिसके मन में अभिमान होगा उसकी दुर्गति कभी ना कभी होगी ही होगी। इसलिए कभी भी मनुष्य को किसी भी चीज का अभिमान नहीं करना चाहिए।
सब कुछ भगवान का दिया हुआ है। जब सब कुछ भगवान देने वाले हैं तो हमारा कुछ नहीं हुआ। जब हमारा कुछ है ही नहीं तो हमें अभिमान कभी नहीं करना चाहिए। यही आज की इस कथा का विशेष सारांश है। यही संदेश भगवान जी ने इस कथा में दिया है। तो आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। अगले भाग में आप शिशुपाल के वध की कथा सुन पाएंगे। तो भगवान श्री राधा कृष्ण जी की श्रीमद्भागवत महापुराण की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे, इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्रीमद्भागवत महापुराण की, जय श्री शुकदेव जी महाराज की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।